तो फ्रेंड्स आज के इस video में हम लोग देखेंगे कि एप्लिकेशन कैसे लिखना है, आपको अपने छुट्टी के लिए एप्लिकेशन कैसे लिखना है। तो ये आपके board exam का पेपर है 2023 में ऐसे आया हुआ था, जो मैं आपको ऐसे बता देता हूँ कि किस प्रकार से एप्लिकेशन लिखने के लिए आता है। तो कुछ इस प्रकार से फ्रेंड्स आता आया हुआ था, write an application to the principal of your school, या छुट्टी के लिए फ्रेंड्स एप्लिकेशन कैसे आपको लिखना है, ये सारी चीज़ मैं आपको अभी लिख दिया हूँ जो आपको समझा दूंगा। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, सबसे पहले डाल देना है क्वेश्चन टू आंसर और आंसर नंबर आपको डाल देना है। क्या लिखना है, एप्लिकेशन, एप्लिकेशन सबसे पहले लिख देना है, इसके बाद लिखना है टू, फिर उसके बाद जस्ट द प्रिंसिपल, प्रिंसिपल के बाद आपको लिख देना है जस्ट उसी के नीचे जे एम आई सी प्रयागराज। मैंने आपको फ्रेंड्स अपने विद्यालय का नाम लिख दिया है। इसके बाद क्या करना है, सब्जेक्ट में लिख देना एप्लिकेशन फॉर लीव। आप एप्लिकेशन किस लिए लिख रहे हैं वो लिखना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। इसके बाद लिखेंगे उसके जस्ट नीचे से आपको ये फॉर्मेट होता है फ्रेंड्स लिखने का, तो आपको जस्ट उसके नीचे लिखना है sir I want to say that myself X Y Z. यहाँ फ्रेंड्स आपने आप कहेंगे आप एक्स वाई जेड क्यों लिखा हो, तो एक्स वाई जेड इसलिए लिखा हुआ है कि यहाँ आपको एग्जाम की copy में नाम नहीं लिखना, आप एक्स वाई जेड ही लिखेंगे। इसके बाद लिखेंगे from class 10th sir I have been, आपको I have been suffering from fever, इतना फ्रेंड्स आपको लिख देना। इसके बाद लिखना है from the last 2 day so I am to attend the class in school. ऐसे फ्रेंड्स आपको यहाँ से एप्लिकेशन कंप्लीट होता है। अब लास्ट में आपको एक लाइन और लिख देना है। उसके बाद क्या लिखना है, therefore I requested to you please kindly I want to me leave for 3 day, इतना फ्रेंड्स आपको लिख देना है। इसके बाद क्या लिखेंगे, थैंकिंग यू सर, और यहाँ लास्ट में लिख देना है your obediently X Y Z, आपको नाम नहीं लिखना है, एक्स वाई जेड ही लिखना है। इसके बाद लिखेंगे class 10th। इतने में आपका फ्रेंड्स 4 नंबर का एप्लिकेशन आता है, आपको इसको बिल्कुल भी छोड़कर नहीं आना है। 4 नंबर का आता है एप्लिकेशन, आप इसको लिखकर आइएगा। तो अब मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।